चौदह से ही चौबीस जा रहा है, दस साल से।
14 से 24, 10 साल से तैयारी।
हाँ हाँ।
पटना में रह के अभी तक क्या मिला आपको?
मुझको कुछ नहीं।
कितना एग्ज़ाम अभी तक आप दे चुके हैं?
हम बहुत सा एग्ज़ाम दिए हैं जिसका वर्णन नहीं नहीं
आज तक कोई ऐसा एग्ज़ाम जो आप निकाले हो? पीटी, मेंस क्या?
पढ़ाई में नहीं अब मन लगता है, अब नहीं लगता।
मन नहीं लगता।
उसको नौकरी हो गया, तुमको भी नहीं हुआ, तुम क्या कर रहा है वहाँ पटना में, खा रहा है, सो रहा है। माँ बाप का सपना टूट जाएगा, खुद मेरा सपना टूट जाएगा। ना घर के हैं ना हम घाट के हैं। समझ नहीं आ रहा है कि हमको अब क्या किया जाए। माथा ही फट रहा है पूरा एकदम। उमरो बीतलो दरियो पकलो, आ के करतौ हमरा से प्यार, माय बाप के सपना हम तोड़ दली पटना में। जिसको नौकरी मिल जाता है उसको भगवान से से भी ज़्यादा खुशी होती है। भगवान तो मंदिर में मिल जाएंगे लेकिन नौकरी मंदिर में नहीं मिलेगी।
देखिए, अभी हम एक छात्र के कमरे में आए हैं और ये मात्र 5 बाई 5 का कमरा होगा। दिखा दीजिए किस तरह से कितना छोटा कमरा है और यहाँ पे एक छात्र है जो अ, पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं। अ, दिखा दीजिए किस तरह से कमरे में यहाँ पे ये सामान रखते हैं। मतलब बहुत ही छोटा कमरा, इसमें ही एक बेड लगा रहता है और इसी एक ही कमरे में अ, कहें तो पूरा चौबीसों घंटा छात्रों का अ, बीतता है और ऊपर भी पूरा मतलब जिधर देखिए उसमें सामान ही सामान रखा रहता है। क्या नाम हुआ भाई साहब?
मेरा नाम हुआ दीपक कुमार।
दीपक कुमार जी हैं। कितने साल से तैयारी करते हैं?
हम हम लगभग चौदह से ही चौबीस जा रहा है, दस साल से।
14 से 24, 10 साल से तैयारी करते हैं।
हाँ हाँ शुरू में नेवी एयरफोर्स का करते थे तैयारी, तो बाद बस अब रेलवे, अब की बार रेलवे पार करना, नहीं तो हम लोग जनरल से भी आते हैं।
क्या अभी क्या चीज़ का तैयारी कर रेल
कहीं कहीं हर जगह परेशानी का हमको सामना पड़ रहा है, चाहे वो हर तरह से संघर्ष है। घर से भी रुपया आने में अब दिक्कत आ रहा है, यहाँ तक कि लगता है कि अब की बार क्या होगा।
देखिए, ये दीपक जी हैं। दीपक जी 10 साल से पटना में रह के इसी कमरे में पढ़ाई करते हैं। 10 साल काफ़ी लंबा आंकड़ा होता है दोस्तों। इसी एक 5 बाई 5 के कमरे में किस तरह से रह के अ, पढ़ाई करते हैं, लेकिन अभी तक नौकरी नहीं हुआ, अभी तक कोई इनको रोज़गार नहीं मिला। क्या कारण है अ, दीपक जी कि 10 साल आप पढ़ें और अभी तक आप बेरोज़गार हैं?
कहीं न कहीं मुझ में भी तो कमी है, कहीं मुझ में भी कमी है जो हम सक्सेस नहीं किए।
हुँ।
लेकिन अब बात है कि घर वाला हमको दोष दे रहा है, हम घर वाले को दोष, ये तो निदान नहीं निकाल, प्रयास में लगे हुए हैं, अब की बार हो जाना चाहिए।
लेकिन 10 साल काफ़ी लंबा आंकड़ा होता है दीपक जी।
लंबा होगा तो शुरू में हम नेवी एयरफोर्स का किए थे, बहुत ज्ञान से कि देश की सेवा।
अच्छा, कौन-कौन एग्ज़ाम और कितना एग्ज़ाम अभी तक आप दे चुके हैं?
हम बहुत सा एग्जाम दिए हैं जिसका वर्णन नहीं है। एक I S I P S का छोड़ के टेक्नीशियन दिए, एनटीपीसी दिए, नेवी दिए, एयरफोर्स दिए, आर्मी में भी यहाँ तक कि हम गया में चल गए थे बिहार में दौड़ने के लिए, बिहार पुलिस दिए, झारखंड एसएससी दिए, बहुत सा एग्ज़ाम दिए, लेकिन कहीं कुछ
अच्छा। मतलब बहुत सारा राज्यों में, बहुत सारा जगहों पर जाके आपने कई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दिए, लेकिन रिजल्ट रिजल्ट परिणाम क्या रहा?
हाँ बहुत दिए, रिजल्ट नहीं, परिणाम नहीं, मुझमें कमजोरी होगा,
का है, क्या कारण है? पता नहीं कि क्या कमजोरी है,
पर कमजोरी है, पढ़ाई में नहीं अब मन लगता है, अब नहीं लगता, अब लगता है कि बस।
क्या मन नहीं लगता? शुरू में आए थे तो मन लगता था।
शुरू में बहुत जुनून था ना कि देश सेवा करेंगे, जो नौ
क्या सोच के पटना आए थे आप?
सोच के आए थे कि नौसेना बनना है, अब वायु सेना भी नहीं बने तो राज्य पुलिस भी नहीं बने, तो अब रेलवे लगता है अब की बार पार नहीं होने देगा, क्योंकि इतना कम बहाली आया है और सब प्राइवेट हो रहा है, तो ये कहीं ना कहीं हम लोगों को एक तरह से ज़िंदगी मेरा लॉस हो गया है पटना में रह कर।
अच्छा, अभी क्या वर्तमान में आप क्या पढ़ रहे हैं?
अभी तो रेलवे का एक मुद्दा है और कुछ बस कोई नहीं,
रेलवे। रेलवे कहीं ना कहीं आपकी आखिरी उम्मीद कहें।
आखिरी उम्मीद है और आखिरी सपना है, इससे बड़ा कोई सपना
अच्छा, उम्र भी आपका तो लगभग देखने से लग रहा है कि बहुत कम ही बचा हुआ।
बाय बस बस अंत भला तो सब भला होने वाला।
अच्छा,
अब की बार रेलवे पार अगर हो गया तो बहुत सुंदर, नहीं तो फिर कोई चारा नहीं है मेरे पास, ना घर के हैं ना हम घाट के हैं।
घर से क्या मिलता है,
घर से तो बहुत
क्या कहते हैं माँ बाबूजी?
नौकरी सरकारी करके यही उम्मीद लगाए हम बैठे।
अ, मम्मी पापा जब फोन करते हैं तो क्या बातें होती है?
बातें होती है कि उसको नौकरी हो गया तुमको भी नहीं हुआ, तुम क्या कर रहा है वहाँ पटना में, खा रहा है, सो रहा है, और हम लोग कैसे रहते हैं वो तो भगवान जानते नहीं तो हम जानते हैं कि तीन हजार रुपया अभी भी हम तीन हजार मात्र लेते हैं घर से, उसी में रूम रेंट देते हैं, उसी में खाना हम खाते हैं, कैसे हम रहते ये जो दर्द बयां हम किसको कहेंगे जब हम समय को चूक रहे हैं। मेरा दोस्त सब चला गया और हम मान लिए तो लसक गए, अब समझ नहीं आ रहा है कि हमको अब क्या किया जाए, माथा ही फट रहा है पूरा एकदम, पूरा प्रेशर है।
कहीं ना कहीं कितना अफसोस होता है, खुद को देखते हैं और सामने अपने दोस्तों को देखते हैं जो नौकरी कर लिए हैं।
जो नौकरी कर लिया उसको तो अभी मारे पचास हजार मिलता है, कहना उसका जिंदगी चकचक हो गया, और मेरा क्या है, ना रोड पे है ना घर में। एक कहावत है कि घर का आटा गील करना। अगर आप सरकारी नौकरी का वही जुनून है, वही रसूल है कि अगर आप जीत गए तो सिकंदर, हार गए तो कुछ मिलने वाला नहीं।
लेकिन दीपक जी, हम पूरी तरह से सरकारी नौकरी पर आश्रित तो नहीं हो सकते हैं ना।
क्या किया जाए, बिहार में बेरोजगारी है, यहाँ का माँ बाप का भी सपना रहता है, खुद का सपना कि सरकारी नौकरी करें।
दीपक जी, मम्मी पापा जब फोन करते हैं, आपसे पूछते हैं कि बेटा और कितना दिन, और कितना दिन, तो क्या जवाब देते हैं आप?
बस कहते हैं कि अब की बार ले लेंगे, यही उम्मीद लेके लगे हुए, और नहीं होगा तो फिर क्या हाल होगा, यही सोच के चिंता मग्न रहते।
बहुत बड़ा चिंता है कि मेरे मेरे पीछे भी और भाई लोग हैं, माँ बाप का सपना टूट जाएगा, खुद मेरा सपना टूट जाएगा और बिहार में अब क्या करेंगे मैं यही अब सोचता हूँ।
जोर से बोलो।
अब की बार अगर हो गया तो ठीक है, नहीं इसके बाद हम क्या करें? ना हम ईंटा जाकर ढो सकते हैं, ना हमसे खेती हो सकता है, ना किसानी हो सकता है। हमसे नहीं होगा क्योंकि मेरा उम्र इसमें चला गया। हमको अब समझ नहीं आ रहा है क्या।
अपने उम्र के छात्रों को आप क्या कहना चाहेंगे?
हम उसको कहेंगे कि या तो बाबू अभी हो गया है नौकरी या लगता है तुम में कि निकल जाएगा तो तो कोशिश करो और नहीं तो कोई दूसरा रोजगार ढूंढ लो। एकदम पूरी तरह
पूरी तरह से अगर सरकारी नौकरी के पीछे ही अगर पड़ के हम आश्रित रहे तो उसका अंजाम क्या होता है?
इसका अंजाम देखिए बुरा होता है। अगर आप हो गए तो बहुत अच्छा, माने आप अगर नौकरी में हो गया तो आपको क्या है, चकचक होगा, अच्छा तिलक मिल जाएगा, अच्छा शादी होगा, अच्छा आपका रॉयल्टी होगा, आप समाज में जाइएगा तो आपको एक इज्जत मिलेगा और नहीं होगा तो आपको गांव में गरिएबो करेगा।
इज्जत मिलेगा।
सब कहता है कि बैठ के पटना में खाता है। दस
अभी आप अपने गांव समाज में जाते हैं तब पड़ोसी उड़ोसी क्या कहता है?
पड़ोसी उड़ोसी कहता है कि ऐसे ही पढ़ने वाला नहीं है, पढ़ने वाला नहीं है।
10 साल से पटना रहता है।
माँ बाप को कहता है कि रूम खाली करा के पटना से घर बुला लो। क्या करेगा रह के, इसे एग्जाम ही नहीं निकल रहा है। समझ नहीं आ रहा है कि हम लोग अब किस राह की ओर चलें।
देखिए, बहुत सारा आपने सक्सेसफुल लोगों का, टॉपर लोगों का इंटरव्यू देखा होगा, उनको जाना होगा, लेकिन आज हम आपको एक अनसक्सेसफुल छात्र जो है उन उनका इंटरव्यू लेके आपको बता रहे हैं कि क्यों छात्र सक्सेस नहीं हो पाते हैं। मतलब क्या आप जब शुरू में जब आए थे आज से 10 साल पहले 2014 में, तो क्या आपका मतलब ध्यान इधर-उधर भटकते रहता था? क्या कारण मतलब हुआ? या लड़की के प्रति आप आकर्षित, ये ऐसा कुछ रहा अभी तक?
पहले ना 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 वो वो आकर्षित नहीं था। पहले हम जुनून के साथ आए, पहले जोश था, जब वो नया उम्र था, नया खून था, तो जुनून था। हम दिए एग्जाम पांच बार कलकत्ता, रांची गए, S S R, navy, double A सब दिए, नहीं निकलता है ना। कहने का मतलब कि सब, कहने का मतलब आदमी टूट जाता है इस तरह से।
अच्छा, ऐसा हुआ था कि एक एक नंबर से, आधा आधा नंबर से भी छूटा, ऐसा भी कोई
कभी कभी एक बार हुआ था जो एक नंबर सब चूक गए थे नेवी।
आज तक कोई ऐसा एग्जाम जो आप निकाले हो?
हाँ, बीएड का निकाले थे एंट्रेंस एग्जाम, उसमें पैसा के कारण हम प्राइवेट कॉलेज में नहीं जा सके।
एंट्रेंस एग्जाम, उसका नहीं, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो अभी क्रैक किया है, पीटी, मेंस, कुछ भी?
कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं हमसे निकला। पीटी मेंस हम हम बिहार एस एस एक बार भरे थे 2014 में, वो हमसे निकला नहीं, और तो हम ऊपर कोई लेवल का भरबे नहीं करते।
पटना में रह के अभी तक क्या मिला आपको?
मुझको कुछ नहीं मिला।
सीधा जवाब, पटना में रह के आपको कुछ नहीं मिला 10 सालों में।
सीधा जवाब, कुछ नहीं मिला, दस साल।
सीख
सीख यही मिला कि हमारे जो आने वाले बच्चे होंगे उनको हम सरकारी नौकरी की तैयारी नहीं कर
ये बहुत बड़ी बात कह रहे हैं आप।
हम बड़ी बात नहीं, हम उसको कहेंगे बेटा तुम नौकरी देने वाला बनो, नौकरी लेने वाला नहीं बनो। चाहे तुम वेब सीरीज बनाओ, चाहे तुम लौंडिया नचाओ, चाहे तुम ऑर्केस्ट्रा खोल लो, चाहे तुम बहन को बड़ा फैक्ट्री बैठाओ जो बिहार के रोजगार चाहे, नौकरी नहीं करो। नौकरी में अगर लग गया तो, तो ठीक है, नहीं तो देखो मेरा जैसा हाल हो जाएगा। है क्या किया जाए, हमको समझ में नहीं आ रहा है। मैंने कहने मतलब मेरा यही है कि सबको तो नौकरी नहीं होगा सरकारी। ये बात अभी छप्पन सौ सीट है, ऑल इंडिया छप्पन लाख भरेगा कि छप्पन करोड़ भरेगा, सबके होगा नौकरी।
हाँ। नहीं।
जिसमें ओवर टैलेंट होगा, जिसको भगवान दिमाग दिए, जो दिन रात मेहनत कर रहा है उसको। अब हम उतना तैयारी नहीं है हमसे, और ये जो कंप्यूटर एग्जाम हो गया है वो तो और कहना नहीं है उसमें पूरा एकदम। हम्म, एक हम गाना गाते हैं नीतीश जी के, जो हमारे बेरोजगारी हैं, ये पलटू चाचा पर, नौकरी नहीं लगलो बबुआ नीतीश सरकार में, लेके हम बिहार में, उमरो है बीतलो दरियो है पकलो, आ के करतौ हमरा से प्यार, माय बाप के सपना हम तोड़ दली पटना में, एगो नौकरिए बिना, सुनो हो, हो नीतीश जी एगो नौकरिए बिना।
अच्छा। अच्छा, कहीं न कहीं नौकरी अगर मिल जाता है तो उसकी कितनी खुशी होती है?
जिसको नौकरी मिल जाता है उसको भगवान से से भी ज़्यादा खुशी होती है। भगवान तो मंदिर में मिल जाएंगे लेकिन नौकरी मंदिर में नहीं मिलेगी। जिसको नौकरी हो गया उसका सब चीज़ चकचक हो जाता है। महीने का वो जो तनख्वाह मिलता है, अच्छा पर्सनालिटी हो जाता है, आपका जिंदगी सेटलमेंट नहीं हो जाता है। सबसे बड़ा ये जिंदगी है। जैसे हम लोगों का भी क्या है, को कोई वैल्यू नहीं है। कल नौकरी होगा तो मेरा क्या होगा कि वहाँ फिक्स हो जाएगा कि इसमें लग गया, इसमें इतना आएगा, इतना तुरंत कल शादी हो जाएगा, कहने मतलब मेरा माँ बाप को भी फ्लाइट घुमाएंगे, सब सपना साकार होगा। ऐसे तो नहीं होगा।
क्या-क्या सपना है आपका?
सपना है कि बहुत बड़ा आदमी बने, जो हम ऐसा काम करें जो पचास लोग सौ लोग कम से कम, एक हम आम आदमी होकर सोचते हैं कि हमारी जो खटी, हमारा नाम हो, यश हो, हमारे हम उसको रोजगार दें, चाहे हम जिस एरिया में जाए, ईमानदारी से। कहता है कि कोशिश करने वाले के कभी हार नहीं होती।
अ, नहीं, बिल्कुल।
आप भी सुने होंगे।
बिल्कुल।
वो जो आप टीवी मोबाइल में देखते हैं वो चंद लोगों का जो इंटरव्यू, उसी के चक्कर में अब आधा आदमी बर्बाद है। वो जो आप देख लेते हैं कि ओ हो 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 खान सर, अरे खान सर उनके जानते हैं खान सर के बाबूजी क्या है।
कहीं न कहीं किसी के सफलता के पीछे बहुत मेहनत होता है, बहुत संघर्ष होता है।
मेहनत होता है, लेकिन लेकिन कुछ लोग सफल हो जाने के बाद झूठ भी बोलते हैं।
बिल्कुल।
हैं? जैसे हमारा खान सर, खान सर के बाबू हम पढ़ रहे तो ऑफिसर ग्रेड के हैं और उनके पास बीस रुपया नहीं है, हमारे पास बीस रुपया नहीं है। देखिए जे भंती रुपया कैसे समय काट रहे हैं, देख सकते हैं।
कितना रुपया है दिखा दीजिए।
देख देख
भाई साहब के पास अभी देखिए मात्र
बस सब्जी उब्जी दस रुपया बीस रुपया में लाते हैं, कैसो भी कट रहा है समय।
हाँ, इतना में ही अभी पूरा ज़िंदगी कट रहा है ना?
देखते हैं क्या आलू उलू प्याज खाली मिर्च है, देखिए यहाँ रखते हैं।
हाँ, देखिए, किस तरह से इतना छोटा-छोटा प्याज़ ये भाई साहब रखे हुए हैं, मैगी खा के अच्छा।
देखिए मैगी खा के रोटी किसी तरह की नौकरी मिल जाए, यही आशा में
कभी कभी ऐसा दिन हुआ है जिस दिन आप भूखे रहे हों?
एक दिन भूखे रह गए हमको, भाई पैसा नहीं था तो चूड़ा उड़ा फाँके भुंजा उंजा, मजबूरी था, क्या करें।
पहला सपना भाई साहब का सेना में जाने का था, दूसरा सपना अब है रेलवे में, लेकिन उम्र भी निकलता जा रहा है। आम तौर पर इस उम्र में अ, कितना उम्र हो चुका होगा अभी आपका? 28 साल के भाई साहब, आज भी उम्मीद है कहीं न कहीं कि रेलवे में नौकरी हो जाएगा। ये आखिरी साल है इनका, ये आखिरी साल है, अगर इस साल नहीं हुआ तो ये फिर अ, मतलब बाहर हो जाएँगे अपने अ, नौकरी के अ, रेस से बाहर हो जाएँगे बिल्कुल।
रेस से नौकरी के रेस हाँ एकदम।
अ, और किस किस तरह से ये अपने कमरे में रहते हैं वो दिखाते हैं। एक टेबल है, टेबल पे किताब रखा हुआ है, जो किताब नहीं पढ़ते हैं उधर रखा हुआ है। खाना कहाँ बनाते हैं दीपक जी बताइए?
खाना हम बाहर में बनाते हैं, ये
अच्छा, ये रूम इतना छोटा है कि इसमें खाना बनाना शायद मतलब मुश्किल है।
संभव नहीं, इसमें खा के यहाँ बैठते हैं, खाना बाहर बनाते हैं ना, इस यहाँ आइए देखिए, यहाँ पे बनाते हैं, यहीं पे यहीं पे यहाँ पे बनाते हैं, जैसे यहाँ बैठ गए, इस पे अपना तावा चढ़ा दिए, इसी तरह उधर से सामान लिए तो यहाँ रोटी बेलते हैं, फिर उतार के सब्जी उब्जी पूरा बर्तन उर्तन वहाँ रखते हैं पूरा।
हाँ। कहाँ बाहर? हुँ, हुँ। देखिए। अच्छा। हाँ। हुँ। अच्छा। अच्छा।
और वहाँ पर देखिए कुकर उकर वहाँ धोते हैं, बस हाँ बर्तन वहाँ धोते हैं, और जूता उता यहाँ रखते हैं।
अच्छा, कुकर वहाँ रखे हुए हैं।
देखिए ये नहीं है, इसको नौकरी हो गया है तो इसके आगे में जूता, हाँ चप्पल ऊपर ऊपर अभी है, फिर यहाँ रखते हैं, नहीं है, देखते हैं कितना दिन से ताला लगा हुआ।
अच्छा। हाँ। ये जूता यहाँ रखते हैं देखिए भाई साहब। हाँ। मतलब चप ये भाई साहब दीपक जी हैं चप्पल रखते हैं दूसरा के कमरे के बाहर, कुकर रखते हैं उनने दूसरा कमरे के बाहर और क्या-क्या बा बा बाहर रखते हैं?
हाँ तो साबुन वहाँ पर रखते हैं, कचरा नहीं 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 वो सरकारी है कचरा, ये कचरा है वहाँ रखने वाला, अपना रखते हैं।
अ, साबुन रखते हैं दूसरा के कमरा के बाहर। अच्छा वो सरकारी जगह। हाँ। मतलब ये दीपक जी जो है, चप्पल रखते हैं वहाँ पे, कुकर रखते हैं वहाँ पे, साबुन रखते हैं वहाँ पे, तो सब मतलब सब चीज़ दूसरे दूसरे के गेटवा के बाहर रुक के दूसरे के बाहर ना।
लेटरिन उधर जा करते हैं, टॉयलेट लगता है तो पूरा व्यवस्था है, ये सब लॉज है, पूरा लॉज है।
हाँ।
देखिए बाल्टी उल्टी वहाँ रखते हैं, स्नान ध्यान वहीं पे होता है, मैंने बर्तन उर्तन धो
हुँ, हुँ। देखिए, कहीं न कहीं ये एक लॉज है, पटना का लॉज है जहाँ पर छात्र रहते हैं और यहाँ पर पूरा किस तरह से कितना संघर्ष रहता है एक छात्र जीवन में, वो अभी आपने देखा।
पूरा खाना बनाने का सामान।
और किस तरह से 10 साल, अ, करीब मेहनत करने के बाद भी दीपक जी आज अभी तक नौकरी नहीं ले पाए, ये काफ़ी, अ, मतलब मायूस भरा पल है दीपक जी के लिए इनकी ज़िंदगी में। अ, दीपक जी, हम उम्मीद करते हैं इस साल कम से कम आपकी नौकरी हो जाए। चलिए, मेहनत करते रहिए।
देखिए आपका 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 बात सच हो और कहता है कि जो जीत गया वो सिकंदर, जो हार गया वो क्या होता है, वो कहीं का आदमी नहीं होता।